हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब सौगत है आपका अपने यूट्यूब चैनल आर्जेस्टॉक में जैसे कि मैंने आपको बताया था मंडे वॉलेटाइल रह सकता है फ्राइग टेकनिकल वीडियो में तो आज मार्केट बहुत ही वॉलेटाइल था और काफी अच्छे अफ आपको का प्रॉफिट बुक किया और बेसिकली उनको लेवल्स मिले राइट टाइम पर और उन्होंने ट्रेड किया देट्स वाए मैं बोलता रहता हूं आपको कि दिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है लिंक आप हमारे टेलिग्राम ग्रूप को जॉइन करिए और हमारी फ् निफ्टी के एनलेसिस से सो जो निफ्टी के मैंने कुछ लेवल्स निकाल के रखे हैं वो हैं 17,100 एन 17,050 17,100 जो है हमारा बहुती important लेवल है अपसाइड के लिए अगर ये break होता है तो market बहुत अच्छा उपर जा सकता है और अगर 17,050 ब्रेक होता है तो ये हमारे नीचे के लेवल है इसके बाद नीचे market काफी नीचे तक जा सकता है तो ये दुनों बहुत crucial लेवल है अब इनके targets भी देख लेते हैं तो अगर 17,100 ब्रेक होता है तो हमारा जो पहला target आएगा वो 17,150 गाएगा देन आएगा हमारा second target 17,200 गा देन आएगा हमार third target 17,300 का अगर नीचे की तरफ 17,050 ब्रेक होता है तो हमारा जो पहला target आएगा वो आएगा 16,980 का second target आएगा हमारा 16,910 का and third target आएगा हमारा 16,800 का तो ये हैं Nifty के levels और इनका रखना है आपको ध्यान क्योंकि levels ही market में आपको sustain करेंगे अगर आपको levels ही नहीं आद रहेंगे कल तो आप trade कैसे कर सकते हो तो इसलिए मैं बार बार कहता हूँ आपसे कि आप इस levels पे ध्यान रखो इन levels पे ध्यान रखो क्योंकि ये कल के लिए बहुत ही crucial ट्रेड होने वाला है बहुत ही crucial रहेगा सो अब कर लेते हैं bank nifty का analysis अब bank nifty का analysis भी कर लेते हैं कि bank nifty भी बहुत volatile था nifty की तरह और इसमें भी बहुत बड़े बड़े move हुए और हमारे members ने काफी लाखो लाखो का profit book किया तो जो हमारे bank nifty के levels हैं वो है 35,130 upside के लिए और 34,800 downside के लिए ये दोने बहुती important levels हैं इन levels पर आगर market आता है तो बहुती बड़े बड़े move मिल सकते हैं आपको upside के लिए और downside के लिए अब इनके देख लेते हैं हम targets भी तो जो पहला target होगा वो होगा हमारा 35,130 break होता है तो तो वो होगा 35,200 का then second target होगा हमारा 35,300 का and third target होगा हमारा वो होगा 35,400 का और अगर हम नीचे की बात करें नीचे के level की बात करें अगर 34,800 break होता है तो हमारा जो पहला level होगा वो होगा 34,700 का second target होगा हमारा 34,600 का and third target होगा हमारा 34,500 का तो ये हैं हमारे upside और downside के levels, levels का ध्यान रखें सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चनल और किसी भी वीडियो में अगर आपको कुछ लगता है doubt या फिर आपको कोई query हो तो आप comment करके हमें बता सकते हैं हम try करेंगे कि आपका reply जल्दी से जल्दी करें टेलिग्राम लिंक को join कर लो ताकि आप benefit उढ़ा सको subscribe कर लो YouTube चनल इंस्टा पर follow कर लो मिलता हूँ मैं आपसे अगली धमाकेदर वीडियो में